राजस्थान के बहुचर्चित काला हिरण शिकार मामले में मुख्य आरोपी अभिनेता सलमान खान को लेकर फैसला गुरुवार 5 अप्रैल को सुना दिया गया है। फ़िल्म हम साथ साथ हैं की शूटिंग के दौरान सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में उन पर दो काले हिरणों के शिकार का मामला दर्ज है। उन पर लगे आरोप साबित हो गए हैं और उन्हें चार साल की सजा हो गई है। शिकार के दौरान जीप में उनके साथ सैफ अली खान, सोनाली बेंद्रे, तबू और नीलम भी सवार थे। इन सब पर सलमान को शिकार के लिए उकसाने का आरोप है। सलमान को सजा हो जाने के कारण उनकी कई बड़ी फ़िल्में अधर में लटक गई है, जिससे मेकर्स को काफ़ी बड़ा नुकसान हो हुआ है। आइए जानते हैं कौन कौन सी फ़िल्मों को नुकसान हुआ है। उनकी सबसे ज़्यादा बजट वाली फ़िल्म Race 3 को नुकसान हो सकता है। वही बात करें अगली फ़िल्म की तो उसका नाम है Bharat, इस फ़िल्म को भी नुकसान हो सकता है। तीसरी फ़िल्म का नाम है Dabang 3, इस फ़िल्म को भी नुकसान हो सकता है।